Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। तो आज हम आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे मेजर जनरल GD Bakshi साहब। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
Major general DG Bakshi sir, और सर को हम अक्सर टीवी पे देखते रहते हैं और डिफेंस एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर क्या जा पाए, thank you so much. Sir हमेशा आपको सुनती हूँ और खास तौर पे जब आप कहते हैं ना कि लेने के देने पड़ गए, तो that is my favourite <laughs> sentence from you, क्योंकि मेरे घर में भी ये बहुत इस्तेमाल होता है, मेरे घर में भी बहुत कहा जाता है। तो I always जब मैं अपना शो करती हूँ, I always says के बख्शी सर जब कहते हैं ना लेने के देने पड़ गए, तो वो बिल्कुल ठीक कहते हैं। तो सर हमें सबसे पहले अगर हम अफगानिस्तान की बात करें, अफगानिस्तान और पाकिस्तान की, तो सर वाकई में लेने के देने पड़ गए हमें या नहीं? और ये हुआ क्या? क्योंकि, अ, जो एस्टेब्लिशमेंट होती है किसी भी कंट्री की, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, और, अ, उनकी जो फौज होती है, एजेंसीज होती हैं, वो तो बड़ा सर नाप तोल के काम करते हैं, चलते हैं। तो फिर ये अफगानिस्तान के साथ पहले एक बहुत ज्यादा याराना रहा, बहुत दोस्ती रही, और अब जो कुछ हो रहा है टीटीपी की तरफ से, आपके ख्याल से ये क्यों है?
अ, आरज़ू देखिए, जब वो दौर चल रहा था, आपको भी याद है, मुझे भी याद है, हम शायद कुछ प्रोग्राम्स पे आए भी थे। उस वक्त, अ, पाकिस्तान में, if I may put it, there was a wave of triumphalism कि साहब हम जो है जीत गए अफगानिस्तान में, we have added that strategic depth to Pakistan. और आपके जो उस वक्त के डीजी आईएसआई साहब थे, जब वो गए, अ, काबुल में, तो उनका लहजा ऐसा था जैसे कि कोई कॉन्करिंग <laughs> मिलिट्री हीरो के तौर पे वो जा रहे हो। और मैंने उस वक्त भी कहा था कि साहब ये आपको जैसे to put it, quote that famous quote, लेने के देने पड़ सकते हैं, उल्टे बांस बरेली को पड़ सकते हैं, क्योंकि कोई भी गवर्नमेंट अफगानिस्तान काबुल में जो आएगी वो सेल्फ रिस्पेक्टिंग होगी, वो नेशनलिस्टिक होगी, जेनोफोबिक होगी। नेशनलिस्टिक तो एक दर्जा है, मैं तो कहूंगा कि वो जेनोफोबिक होगी। और जहां तक ड्यूरेंड लाइन का सवाल है, आपको उसका थोड़ी ही देर में खामियाजा आपको मिल जाएगा। आपने लाइन को फेंस करने की कोशिश करी और आपकी प्रॉब्लम जो है वो काफी बुरी तरह से स्टार्ट हो गई हैं। और जो आपकी तरफ से एक फ्रंट, ईस्टर्न फ्रंट, जो वेस्टर्न फ्रंट जो कि सिक्योर हो गया था, जहाँ पे बिल्कुल आपको चैन सुकून की आप नींद लेने की सोच रहे थे, वहां पे वो आपको इतना ज्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं। But these could be foreseen very frankly, given the nature of the Afghan Republic, the nature of the Afghan Taliban, the xenophobic nature. You forget the Afghan Taliban of any regime that uh, comes to power in Kabul for its own self-image, अपनी uh, अपने आवाम के साथ, uh, uh, you know, to keep their image uh, intact, they have to be anti-Pakistan. और ये हमेशा ही ना हिल्स और प्लेन्स का हमेशा ये प्रॉब्लम रही है। जहां भी आप देखें स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वहां भी प्रॉब्लम है और वहां तो हार्डली हिल्स हैं, but Afghanistan, Pakistan, hill people, plains people, थोड़ा सस्पिशन म्यूचुअल रहता है। And I think that is what we are, that that is what xenophobia जो है, we are seeing it play out.
बिल्कुल सही। लेकिन सर अब हमने ये भी सुना है कि टीटीपी पाकिस्तान ने खुद ही बनाई, क्योंकि जाहिर है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान उनका नाम शायद इसीलिए, उनकी तादाद भी बहुत कम है, इतना ज्यादा बड़े नंबर में वो नहीं है जितना कि पाकिस्तान के पास फौज है। तो इतनी बड़ी फौज जो है वो थोड़े से टीटीपी वालों को क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रही? बहुत बार ऐसा भी होता है कि हम सीज फायर की बात सुनते हैं कि जी कुछ टाइम के लिए एक मंथ के लिए रुक गए हैं और दो मंथ के लिए रुक गए हैं, लेकिन वो टाइम खासतौर पर ऐसा होता है जिसमें हमें या तो आईएमएफ से पैसा मिला होता है या किसी ना किसी दूसरी कंट्री से पैसा मिला होता है, तो सुनने में ये आता है कि शायद कुछ पैसा वैसा दे दिला के उन्हें कहते हैं कि थर्टी डेज के लिए आराम से बैठ जाओ, और उसके बाद फिर वो शुरू हो जाते हैं। अफगान गवर्नमेंट जो है वो कहती है जी पाकिस्तान जाने और टीटीपी जाने, वो साइड पे हो जाते हैं, लेकिन जब कुछ टाइम के बाद हम देखते हैं कि वो टीटीपी का ही साथ दे रहे होते हैं। तो ये कंट्रोल कैसे होगा और क्या ये ऐसे ही चलता रहेगा? आपको लगता है कभी नहीं कर पाएंगे कंट्रोल? क्योंकि पाकिस्तान डेफिनेटली केपीके में तो नहीं आने देगा अफगानिस्तान उसको, टीटीपी वालों को।
नहीं, बिल्कुल, ये तो मेरे ख्याल अब आपकी प्रॉब्लम चलती ही रहेगी और भी चीजें कॉम्प्लिकेट कर रही हैं। जो आपने refugee, I mean you are also absolutely right in your way, तो कब तक आप रिफ्यूजी पाल के रखते, आपने उनको वापस भेजना शुरू किया है, वापस धकेलना शुरू किया है और उससे भी ये प्रॉब्लम जो है वो बढ़ रही हैं। फिर इस वक्त वो जो अफगानिस्तान की गवर्नमेंट है, economically it's in a terrible shape, terrible हालात में है। उनको भी जब तक कि उनके ट्रेड रूट्स और ना खुलेंगे, जैसे कि let us say by the Chabahar route, Iran के जरिए उनको माल असला नहीं आना, शुरू हो जाएगा, उनकी इकोनॉमी जो है वो प्रॉब्लमेटिक ही रहेगी। और वो जो एक्सेस की भी प्रॉब्लम्स आप लोग और पाकिस्तान पैदा कर रहा है बिटवीन अफगानिस्तान एंड इंडिया। देखिए, जो काबुली वाला था ट्रेडिशनल, you know, वो टैगोर साहब ने बड़ी सुंदर, बड़ी प्यारी कहानी लिखी है काबुली वाला पे। वो काबुली वाला it just tells you कि जो मार्केट है, नेचुरल मार्केट अफगानिस्तान की फॉर their dry fruits, पिस्ता, बादाम वगैरह वगैरह, वो वो सब की सब इंडिया की तरफ थी। ट्रेडिशनल मार्केट उनकी इंडिया है। तो पाकिस्तान अफगानिस्तान की इकोनॉमी तब तक रिवाइव नहीं हो हो सकती जब तक उसके इंडिया के साथ काफी वेल एस्टेब्लिश्ड लैंड कॉरिडोर्स हों, ट्रेड कॉरिडोर्स हों, वाया ईरान, चाबहार, वो जो रिंग रोड जो बन बनी थी उसके जरिए ये कनेक्टिविटी ना होनी शुरू हो, तब तक प्रॉब्लमेटिक एरिया है। अब साहब वो काफी free for all no man's land भी हो गया है। अभी हमने देखा कि दो जो अफगानिस्तान के ठीक पार ताजिकिस्तान है, वहां पे रिक्रूटमेंट कर रही है सीआईए, जिससे उन्होंने मॉस्को के ऊपर हिट किया। I mean we are all aware of that. तो I am sure it वहां कोई बॉर्डर जो सेंट्रल एशिया पे है, none of those borders are very well defined borders, porous borders हैं। अगर ताजिकिस्तान में हो रहा है तो I am very sure CIA का प्ले, केजीबी, एफएसबी का प्ले और आईएसआई तो है ही अफगानिस्तान के अंदर, बहुत सारी इंटेलिजेंस एजेंसी जो हैं वो वहां पे अब इनरोड्स कर रही हैं। एंड uh, मुझे तो इस इस तरफ से ट्रबल ही दिखती है पाकिस्तान के लिए। You see it is essential that ये चीज आप जल्दी कंट्रोल करें, नहीं तो जो सबसे बड़ी फॉल्ट लाइन पाकिस्तान में है वो मेरे हिसाब से पंजाबी पश्तून फॉल्ट लाइन। अगर ये फॉल्ट लाइन जो है, ये दरार अगर गहरी हो गई, then Pakistan is likely to face severe problem. You see Balochis जो हैं उनका एरिया बहुत है, almost sixty percent of Pakistan, population size बहुत छोटा है, number one. Number two, that is not ideal guerrilla terrain. वो डेंस जंगल नहीं है जहां पे गुरिल्ला छुप सकते हैं। आपकी एयर पावर से, आपके हेलीकॉप्टर से, फाइटर जेट से आप उनको लोकेट कर सकते हैं। एनी मूविंग टारगेट्स वहां पे आप उनको टैकल कर सकते हैं और आप टैकल कर भी रहे हैं। सिंध में भी आपकी प्रॉब्लम इतनी ज्यादा बढ़ने नहीं वाली, लेकिन अगर ये प्रॉब्लम आपकी वाया तहरीके तालिबान पाकिस्तान आपकी पख्तूनख्वा में, आपके फाटा वगैरह में अगर स्प्रेड होती है, then you are in you are you are facing a severe challenge which was not there hitherto, which was not there hitherto. जब तक अफगान वॉर चल रही थी, आपकी तो अलायंस थी, आप आपके सपोर्ट को वो कबूल भी करते थे कि हाँ you are helping them fight the Russians, और उसके बाद नॉर्दर्न अलायंस जब आई वगैरह वगैरह, वो एक और फेज था। ये फेज बिल्कुल खत्म हो गया है क्योंकि अब कोई एक्सटर्नल थ्रेट अफगानिस्तान को वैसी नहीं रहेगी जिसके लिए उसे ओवर द शोल्डर आपकी तरफ देखना पड़े। और अब उनका जेनोफोबिया जो है नॉर्मल, जो उनका ट्रेडिशनल रहा है, और खासकर ड्यूरंड लाइन को लेकर उनकी सेंसिटिविटी, यू सी हिस्टोरिकली देखा जाए तो ये सारा इलाका नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जो है आपकी पश्तूनख्वा है, फाटा वगैरह है, ये सब रंजीत सिंह के जमाने में इंदस के पार ये कैप्चर किया गया था। वो तब से एक्सेप्ट नहीं कर रहे, वो इंदस को नेचुरल बाउंड्री समझते हैं between the highlands and the lowlands, between the plains and this thing. तो ये प्रॉब्लम एरिया तो काफी गहरा है एंड uh, इसको जितना जल्दी रिजॉल्व कर लिया जाए मेरे ख्याल वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए होगा। Otherwise this can mean serious problem because Pashtun population demography काफी लार्ज आपके एरिया में, Pashtun demography is quite large.
जी।
वो बलूचिस्तान भी तो आधे तो पश्तून है वहां पे भी, और सारा FATA north west frontier province अपनी ये सारा एरिया जो है केपीके वगैरह, फाटा वगैरह, ये सब ये सब में पश्तून भरे हैं।
जी।
आपके प्लेन्स एरियाज में भी पेशावर तक पश्तून डेमोग्राफी काफी स्ट्रांग है। तो ये फॉल्ट लाइन पाकिस्तान के लिए डेंजरस हो सकती है।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी के सवाल और GD Bakshi साहब के दिए गए जवाब आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। जैसे कि हम जानते हैं GD Bakshi साहब अपनी बेबाकी और अपनी बहादुरी के लिए जाने जाते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आप लोग से इंटरेस्टिंग, दमदार और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त डिबेट में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।